Hello everyone, मैं हूँ केटी फ्रॉम पूछो तो एड्यूकेशन और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं अभी का जो इस समय का सबसे होट टॉपिक है कि कोरोन लॉग्डाउन की वज़े से जो स्कूल्स बंद हुए हैं वो दुबारा कब खुलेंगे? इक कोर्शन बार बार लोगों के दिमाग में आ रहा है चाहे वो पैरेंस हों, चाहे वो अफेक्टेट इस्टुडेंस हों, चाहे वो टीचर्स हों, पूरी एडुकेशनल कम्यूनिटी में ये बहुत होट टॉपिक है कि अब ये स्कूल्स दुबारा कब ओपन होंगे? हमें कुन आने वाले हैं, कही एग्जाम सभी तक नहीं हुए, जीएओ नीट इस सेशन का भी कंपीट नहीं हुआ है, और बोड इग्जाम भी नहीं हुए, उनका एविल्यूईशन और उनका रिजल्ट भी बंधा बाकी है, तो अगला सेशन, अगला अकैडमिक सेशन कभी स्टा दा रहा हूं तो जिसके सही होने की प्रवरिटी मोर देन 90 परसेंट है तो यह काफी हद तक सही निकलेगा देगे सबसे पहला जो इस्टू उठ रहा है वो यह उठ रहा है कि अगर हम स्कूल खोल देते हैं तो क्या बच्चे जो होंगे वो फूसल डिस्टेंसिंग के नॉम खोल जाता है तो क्या वहां पर स्कूल अगर खोल गे जाएंगे तो बच्चे जो कि लापरवाह टाइप के होते हैं गड़ से निकल गए तो खेल रहे हैं उनके बाते उनके दिमांग में इतनी इजली समझ में नहीं आती है तो बच्चे खासकर छोटे बच्चे वो सोचल कि नॉम्स उतने इस्टिकली फालो नहीं होंगे तो एक तो यह एक कोशन पॉलसी मेकर के दिमाग में जरूर आ रहा होगा दूसरा कोशन ही है जो स्कूल्स का जो हर नए सेसन से पहले एक प्लानिंग होती है बुक्स छपती हैं उनके नए बैक्स आते हैं या इसके आप बो लोजिस्टिकल प्रॉब्लम्स है अभी बुक्स जो नई पब्लिक पब्लिस होनी होंगी जाकर जो उनके जो जो उन्यूफॉर्म बनने होंगे जो बैक्स बनने होंगे वो अगर अभी हमारा नया सेसन के जो प्लानिंग होती है वही इस टक होगई यूगि सारी चीज़ों लोजिस्टिक्स के लिए भी एक महिना तो मिल्मम चाहिए होगा कि बोर्ड एक्जाम या पिजला सेसन हो जाए उसके बाद सारी चीज़ों ओपन हो तो एक महिना तो सिफ लोजिस्टिकल्स प्रॉब्लम को हैंडल करने के लिए चाहिए होगा अने तर इस्यू है कि इवेन से कोरोना के बढ़ने की गुरूथ अभी क्या है कहीं उनके महले में नेबर हुड में कोरोना तो नहीं फैला है तो आइटिंग कोई भी पैरेंट इस मौके पर बच्चों को घर से स्कूल की तरफ नहीं बीचेगा नहीं जाने देगा कि इवेन इफ स्कूल ओपन हो जाते है कि सारे पैरेंट्स वाच करेंगे देखेंगे कि क्या स्टेटिस्टिक्स क्या कह रही है कोरोना के बनने की देट थम रही है कि नहीं थम रही है तो यह भी बहुत बड़ा फैक्टर होगा तो देखे होना क्या है मेरे एसाब से इस स्कूल का अगर मैं बात करूं तो मई- प्लानिंग का होगा, तो अगर मैं जून के बाद, एक महीना प्लानिंग का जुलाई ले लिया जाए, जहां पे schools अपने नय अकेडमिक स्ट्रक्शर की प्लानिंग करेंगे, करेंगे, तो जो final मेरे एसाब से जो date बनती है, जो month बनता है, जहां से नया academic session start होगा, यही साथे inputs, policymaker भी अपने दिमाग में रखते होंगे, वो होगा August, 90%, more than 90% probability of accuracy के साथ मैं बोल सकता हूँ, कि August से नया academic session starts होगा, और schools जो है, reopen होगे, सारे के सारे, अगस्त में, और I think अगर इसके, अगर आपको कोई मेरे साब से तुरह सा टाइम पर वेट करिएगा, अगर आपको कोई और input मिलता है, ऐसे लिटेग, ज़रूर आप comment box पर comment करके बता सकते हैं